दुनिया के सबसे मोटी महिला की मदद के लिए सुश्मा स्वाराज आगे आई हैं और जल्द ही इमान एहमद नाम की यह महिला इलाज के लिए भारत आने वाली है मिस्रु की रहने वाली इमान की उम्रे 36 साल है जबकि उनका वजन 500 किलोग्राम है दरसल इमान एहमद ने भारत आकर अपना इलाज कराने के लिए वीजा अपलाई किया था मगर किसी वजह से उन्हें वीजा नहीं मिल पाया जिसके बाद मुंबई के डॉक्टर मुफी लाकडावाला ने विदेश मंतरी सुष्मा स्वाराज को ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी थी उन्होंने अपने ट्वीट में बताया था कि एजिप्ट की 500 किलोग्राम की महिला इमान एहमद अपनी जान बचाने के लिए भारत इलाज कराने आना चाहती है समाने तरीके से उन्हें मेडिकल वीज़ा देने से मना कर दिया गया है फ्रिप्या उनकी मदद कीजिए बस फिर क्या था इस पर सुश्मा स्वराज मदद के लिए आगे आई और डॉक्टर का धनेवाद देते हुए ट्वीट में कहा कि मैं जरूर उनकी मदद करूँगी आग को बता दे कि एमान पिछले 25 साल से अपने घर से बाहर नहीं निकली है वो 11 साल के उम्र में अपने घर से बाहर निकली थी पर बताया जा रहा है कि इमान अहमद अब्दुलाती का जर्म जब हुआ था तब उनका वजन 5 किलो ग्राम था तो विदेश मंतरी सुश्मा स्वराज खुद इन दिनों अस्पताल में अपना इलाज करवा रही है साथ ही साथ वो अपने मंतराले से जुड़े काम भी बखुबी देख रही है देखते रही एडिबी लाइव